हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं आपको fair and lovely advance multivitamin की जानकारी देने जा रही हूँ। Fair and lovely cream India की नंबर वन फेयरनेस क्रीम है। इसके नियमित उपयोग करने से चेहरे का रंग गोरा होता है। जो लोग बहुत ज़्यादा काले हैं तो इस क्रीम को रेगुलर डेली यूज़ कर सकते हैं। Fair&LovelyCream का उपयोग करने से आपके चेहरे की स्किन बहुत सॉफ्ट और कोमल हो जाती है। यदि आपके चेहरे की स्किन कड़क लगती है तो इस क्रीम का उपयोग करें, इससे आपके फेस की स्किन सॉफ्ट हो जाएगी। ये क्रीम बहुत ही जल्दी असर दिखाती है। यदि आप इस क्रीम को दो से तीन हफ्ते इस्तेमाल करते हो तो आपको चेहरे में फ़र्क दिखना चालू हो जाएगा और आपका चेहरा गोरा दिखेगा। हर लड़की की यही ख्वाहिश होती है कि उसके चेहरे की स्किन ग्लो करे और चमकदार बने। यह क्रीम एक multivitamin cream है। इसका इस्तेमाल करने से आपके चेहरे की स्किन से रूखापन दूर हो जाता है। इसके नियमित इस्तेमाल से आपके चेहरे की झुर्रियाँ भी बहुत कम हो जाती हैं। इस क्रीम का उपयोग से आप डार्क सर्कल से भी छुटकारा पा सकते हैं और साथ ही साथ यह फोड़ा, फुंसी, मुहासे पैदा करने वाले बैक्टीरिया को ख़त्म भी करती है। यह फेस की स्किन को हर तरीके से प्रोटेक्ट करती है। Fair&LovelyCream को दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं और कुछ हफ्तों में आपको इसका फ़र्क भी दिखने लगेगा। ज़रूरी नहीं है कि इस क्रीम को सिर्फ लड़कियां ही यूज़ कर सकती हैं, इसे लड़के या जेंट्स भी यूज़ कर सकते हैं और करते भी होंगे। इस क्रीम को लड़के लड़कियां दोनों यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको कोई स्किन प्रॉब्लम या स्किन एलर्जी है तो आप यूज़ करने से पहले स्किन डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं ताकि कोई नुकसान ना हो। और हमेशा चेहरे को पानी से धोकर ही इस क्रीम को लगाएं। चेहरे की साफ त्वचा पर क्रीम लगाने से ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो फ्रेंड्स, इस क्रीम को आप अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। इसे जितनी ज़रूरत हो उतनी मात्रा हाथों पर लेकर और हल्के हल्के हाथों से मालिश करते हुए अपने चेहरे पे लगाएं ताकि स्किन में अच्छे से यह क्रीम लग जाए। और इसे बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ ना करें ताकि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होने लगे। तो इस तरह से आप उचित मात्रा में इस क्रीम का इस्तेमाल करें और इससे आपको बिल्कुल फ़ायदा होगा और कोई नुकसान भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ कि ये video पसंद आया होगा। और अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है चैनल तो प्लीज़ subscribe करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाले video की जानकारी आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।